कि नमस्ते दोस्तों मैं आनंदी श्वागत थे आप सबी लोगु का हमारे चैनल हेल्थी बेवी केर में आज हम बात करने वाले हैं श्वीट पोटेटो यानि की शकरकंद की बारे में पूरुस अगर शकरकंद खाते हैं तो उन्हें क्या-क्या फैदे होते हैं पूरुसु को लाज तक जरूर देखें अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लिज सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन की गंटी को दबाना बिलकुल नाम होने चले गाइस आज की वीडियो श्रू करते हैं जो स्वीट पोटेटो यानि की जो शकरकंद होता है इसमें वुर्जा का ख़दान माना गता है सेप का सवगुना फैदा आपको शकरकंद खाने से होता है तो शकरकंद हर पूरुस को जरूर खाना चाहिए क्यांकि गाइस पूर्सों में जो है कमजोरी थकान हड़्यो में दर्व जोरों में दर्व मांशब्यसियों में परिसानी तनाव काम करने से काफी हमेशा थकावट होती ऐसे परवल्जारि में ज्यादा तरूट है अब हम आपको बता देते हैं कि सखरकंद में विटामिन बिटामिन सी केल्सियम फासफोरस्ट आयरन मेगनेश्या ऐसे पोड़ सकता तो पाए जाते हैं जो कि हमारे सेहत के लिए हमारे श्वास्त के लिए हमारे मस्तिस्क के लिए काफी लापतकारी माना जाता है अगर जिनकी आखों की रोशनी का मैं या आखों से दुंदला सा मोटे होंगे लंबे होंगे खुब्सूरत रेजमें से बाल होंगे अगर आप भी इसका लाब उठाना चाहते हैं तो जरूर सेवन करें अब आपको बता देते हैं पाचन के लिया की बीमारी हो पेट की बीमारी हो गय से लिटी डाइपेटी जो लीबर की परसानी हो या सब बीमारी हो से लड़ने के लिए आपको ताकत मिलेगी हड़िया कमजोर है उसमें से कट-कट की आवाजे आती हैं चलते हैं या फिर बैठते हैं खड़े होते हैं तो आपके कमर में जोड़े में दर्द या फिर रात में सोते हैं अगर करवट लेते हैं तो करवट में ले पा स्वीट पोटाइटो बोलते हैं बहुत ही फैदेमान और बहुत ही जबर्दस तनुसका है समय तो मार्केट में बहुत आसाने से उपलब आपको मिल जाएगा अब कहीं से भी इसको आसानी से खरीद कर इसे शुबह नास्ते के समय इसे ज्याद अतर आप सेवन करेंगे तो करिएगा अगर नहीं पसंद है तो डिसलाइक कर दीजीगा अगर आपको कोई सवाल है तो में कमेंट बाक्स में जरूर लिकर बताएं आजका लेतना है दोस्तों मैं मिल दियूंग किसी अलग हर नए वीडियो के साथ दबते के लिए शुरस्त रहें मस्त रहें धन्यवाद कर दो